Hello friends, मैं आपकी दोस्त अनुराधा एक बार फिर से स्वागत करती हूं आपके अपने ही चैनल annu miss में। तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप सभी लोग ठीक होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि dsp क्या होता है। अगर आपका एम है एक dsp बनना तो इसके लिए क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, इसकी जो है एज लिमिट क्या होनी चाहिए, इसका प्रोसेस क्या है, यानी कि इसकी जो है नियुक्ति तक प्रोसेस क्या है, dsp कैसे बना जाता है, ये आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर हम dsp के फुल फॉर्म की बात करें कि इसका पूरा नाम क्या होता है, तो इसका फुल फॉर्म होता है डिप्टी सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस, जिसे कि हिंदी में उप पुलिस अधीक्षक के नाम से भी जाना जाता है। ये जो है आपका एक पुलिस डिपार्टमेंट का एक सम्मानजनक पद और उच्च पद होता है, जो कि dsp के नाम से जाना जाता है। एक dsp के पास बहुत सारे अधिकार होते हैं और उन्हीं अधिकारों में से ये भी अधिकार होता है कि एक dsp कभी भी कहीं भी औचक निरीक्षण के लिए जा सकता है, यानी कि अचानक जो है चेकिंग के लिए कभी भी कहीं भी जो है एक dsp जा सकता है, ये उसके पास पावर होता है। और dsp की जो नियुक्ति होती है वो राज्य लोक सेवा आयोग के द्वारा होती है, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट जो है एक dsp की नियुक्ति करता है और हर एक जिले में जो है एक dsp होता है। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें कि dsp बनने के लिए जो है इसकी योग्यता क्या होनी चाहिए, इसको अप्लाई कैसे करेंगे, तो फ्रेंड्स अगर आप एक dsp बनना चाहते हैं तो इसके लिए एलिजिबिलिटी है कि मिनिमम आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए। अगर आप ग्रेजुएशन हैं तो आप एक dsp के लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप अपेयरिंग हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसे अगर आप ग्रेजुएशन के लास्ट ईयर में हैं और ग्रेजुएशन ऐसा यहाँ पर कोई भी कंडीशन नहीं है कि आप किसी पार्टिकुलर स्ट्रीम से हो, लाइक कॉमर्स से हो या फिर साइंस से हो, आर्ट्स से हो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप एनी स्ट्रीम से हो, अगर आप ग्रेजुएशन किए हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आप अपेयरिंग हैं यानी कि ग्रेजुएशन के लास्ट ईयर में हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर एक कंडीशन है कि जब इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तो वहाँ पर आपको फाइनल ईयर की भी मार्कशीट प्रेजेंट करनी होगी, यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय आपको सारा डॉक्यूमेंट जो है वहाँ पर प्रेजेंट करना होता है। उसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट अगर हम देखें इसके प्रोसेस की कि इसका प्रोसेस क्या है, तो फ्रेंड्स इसमें जो है आपका एक रिटन एग्जाम होता है। रिटन में आपका प्रीलिम्स होगा, मेंस होगा, ये दो आपके रिटन एग्जाम होते हैं। उसके बाद इसका इंटरव्यू होगा, इसी के साथ साथ आपका फिजिकल भी होता है। यानी कि इसके नियुक्ति की जो प्रोसेस है वो ये है कि रिटन एग्जाम होगा, रिटन में प्रीलिम्स होगा, मेंस होगा। उसके बाद जब आप क्वालिफाई कर लेंगे तो आप इंटरव्यू के लिए जाएंगे। उसके बाद जो है इसमें आपका फिजिकल भी होता है, जिसमें रनिंग वगैरह हो गई और हाइट वगैरह चेक होती है, चेस्ट वगैरह चेक होता है, ये सारी चीज़ें जो भी फिजिकल में आती है पूरी तरीके से इसमें जो है होता है। उसके बाद अगर इसकी एलिजिबिलिटी की बात करें तो एलिजिबिलिटी हमने बताया है कि ग्रेजुएशन होना चाहिए।
और एज अगर देखें तो एज जो है इसमें स्टेट वाइज होता है। जैसे आप जानते हैं कि हर स्टेट का अपना एक अलग अलग पीएससी होता है और वहाँ पर अलग अलग रिलैक्सेशन होता है और उसी के आधार पर जो है एज लिमिट निर्धारित होती है। तो यहाँ पर अगर हम एज की बात करें तो मिनिमम 21 होना चाहिए और मैक्सिमम 30 होना चाहिए। और यहीं पर आपको कुछ आरक्षण भी मिल जाता है। अगर आप ओबीसी कैटेगरी के आते हैं तो आपको 3 साल का इसमें रिलैक्सेशन मिल जाएगा और अगर आप एससी एसटी कैटेगरी में आते हैं तो यहाँ पर 5 साल का जो है आपको रिलैक्सेशन मिल जाता है। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम देखें तो DSP के जो है DSP का कुछ प्रमोशन भी होता है, यानी कि अगर आप एक DSP बन जाते हैं तो आगे चल के कुछ समय बाद जो है आपका प्रमोशन भी होता रहता है। तो प्रमोशन जो है किस तरीके से होता है, आप DSP के बाद क्या बनेंगे, उसके बाद क्या बनेंगे। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपको उप पुलिस अधीक्षक यानी कि DSP बनाया जाता है। उसके बाद जो है आप एक अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक यानी कि एएसपी बनेंगे। उसके बाद नेक्स्ट आता है एसपी, उसके नेक्स्ट आता है एसएसपी और उसके नेक्स्ट आता है डीआईजीपी, उसके बाद है आईजीपी और उसके बाद है एडीजीपी और अगला जो है वो है महानिदेशक जो कि सबसे बड़ा होता है और ये है डीजीपी। तो ये जो है इसके प्रमोशन की लिस्ट रही। उसके बाद फ्रेंड्स अब यहाँ पर हम बात करें कि जो आपके DSP होते हैं इसका किस तरीके से नियुक्ति होता है, इसका पूरा प्रोसेस क्या है, कहने का मतलब कि किस तरीके से फॉर्म अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पर दो तरीके आपके पास होते हैं, एक होता है यूपीएससी के थ्रू जा सकते हैं और दूसरा होता है आपका स्टेट पीएससी के माध्यम से जा सकते हैं। यानी कि अगर आपको एक DSP बनना है तो आप यूपीएससी का एग्जाम क्वालिफाई करके इसके माध्यम से जा सकते हैं। दूसरा है कि आप स्टेट वाइज जा सकते हैं। हर एक स्टेट का अपना अलग अलग पीएससी होता है और अपना अलग अलग पीएससी एग्जाम होता है। चाहे मान लीजिए कि आप बिहार पीएससी का एग्जाम देते हैं या फिर यूपी पीएससी का एग्जाम देते हैं, यानी स्टेट वाइज जो है यहाँ पर अलग अलग होता है। तो अगर आप चाहें तो स्टेट पीएससी के माध्यम से DSP बन सकते हैं या फिर आप यूपीएससी के माध्यम से एक DSP बन सकते हैं। तो अब यहाँ पर थोड़ा सा और डिफरेंसेस होता है कि अगर आप यूपीएससी के माध्यम से जाते हैं तो इसका जो पेपर होता है थोड़ा सा टफ होता है, हार्ड होता है। किसके अकॉर्डिंग? स्टेट पीएससी के अकॉर्डिंग। लेकिन जब आप स्टेट पीएससी का एग्जाम देंगे तो इसका जो आपके क्वेश्चन आएंगे, जो पेपर आएगा, क्योंकि अगर हम यूपीएससी की बात करें तो यूपीएससी का जो एग्जाम होता है तो इसमें जो क्वेश्चन आपके पुटअप होते हैं वो आपके नेशनल लेवल के क्वेश्चन होते हैं। लेकिन अगर हम स्टेट पीएससी की बात करें तो इसमें जो है आपके स्टेट लेवल के क्वेश्चन बनते हैं। तो इसीलिए थोड़ा सा जो है ये ईजी हो जाता है स्टेट पीएससी, और यूपीएससी जो है आपका हार्ड हो जाता है। लेकिन दोनों ही तरीके से जो है आप एक DSP बन सकते हैं। तो दोस्तों I hope कि आपको आज की वीडियो समझ में आई होगी और आपने जाना होगा कि एक DSP की नियुक्ति किस तरीके से होती है। तो अगर आपका एम है DSP बनना तो आप जरूर बने।
तो इसी के साथ फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में बस इतना ही। और हाँ, अगर आपको वीडियो जरा भी पसंद आई हो और आप चाहते हैं कि आपके साथ साथ आपके फ्रेंड्स भी ये सारी चीज़ें जानें और भी जितने स्टूडेंट हैं वो लोग जानें, तो प्लीज़ फ्रेंड्स एक वीडियो को लाइक और शेयर तो कर ही देना। तो चलिए फ्रेंड्स मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए friends have a nice day and love you all.